हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करते हैं सभी अच्छे होंगे। तो आप सभी को थंबनेल देखकर समझ आ चुका होगा कि आज का जो वीडियो है किस टॉपिक पर, किस विषय पर होने वाली है। शुरू करते हैं आज के टॉपिक को। सिंपल बात है कि आप सभी को बहुत ज़्यादा कन्फ्यूजन हो रहा था क्या कि आठ नंबर का जो जीएस में हिस्ट्री पूछेगा आठ नंबर का, उसको हम लोग कहाँ से पढ़े, क्योंकि मैंने प्राचीन इतिहास पढ़ा चुका हूँ, आप लोगों को मध्यकालीन जो वीडियो आज अपलोड कर चुका हूँ, जो नहीं देखेंगे उसको देख लीजिएगा। उसके बाद आधुनिक पढ़ा चुका हूँ पहले से भी, एनसीईआरटी भी और SCERT बिहार बोर्ड दोनों पढ़ा चुका हूँ। उसके बाद आप लोगों का बीस इतिहास पढ़ा चुका हूँ, नाइन्थ और टेंथ दोनों का, ठीक है। तो इतिहास का सिक्स से लेकर टेंथ तक का क्लास हो गया। अब इसमें दिक्कत क्या है ना कि हर कोई सोच रहा है कि हमारे लिए क्या पढ़ना जरूरी है, एलेवेंथ ट्वेल्थ के लिए क्या पढ़े, नाइन्थ टेंथ के लिए क्या पढ़े, सिक्स टू एट के लिए क्या पढ़े, और वन टू फाइव वाले के लिए अलग एक समस्या है कि वो कहाँ तक पढ़े। क्या हम सब इतिहास पढ़े या कुछ ऐसा तो होना चाहिए ना कि यही चीज़ पढ़ लेंगे तो काफ़ी हमारे लिए है ना, क्योंकि आठ नंबर के लिए कितना मेहनत किया जाए। तो ये भी बात सही है कि आठ नंबर के लिए कितना मेहनत किया आदमी, कितना मेहनत करेगा, है कि नहीं है। तो मैंने क्या किया है कि सब क्लास को मैंने जब देखा तो पता क्या चला कि एक ही टॉपिक से हर एक क्लास में क्वेश्चन पूछ रहा है, एक ही टॉपिक से हर एक क्लास में, चाहे किसी भी क्लास का एग्जाम हो रहा हो, उसमें एक ही टॉपिक से क्वेश्चन पूछ रहा है। उस टॉपिक को मैंने यहाँ पर लेकर आया हूँ, उस पर बात करेंगे। पहले आपको क्वेश्चन दिखाता हूँ ताकि आपको खुद विश्वास हो जाए। सारे क्वेश्चन आठ नंबर का जो क्वेश्चन है, सिर्फ आठ नंबर की बात कर रहा हूँ, अभी चालीस नंबर के अलग एक विषय उसका वीडियो बना दूंगा जिसमें हर किसी के लिए बता दूंगा कि क्या क्या जरूरी है पढ़ने के लिए। मैं क्योंकि सब चीज़ पढ़ा दिया हूँ, उस पर किस पे ज़्यादा मेहनत करना है इन चीज़ों के बारे में मैं बता दूंगा। और वो वीडियो कहाँ से मिलेगा, क्योंकि कॉल आ रहा था कि वीडियो जो है कौन कौन सा वीडियो है जिसको अलग छांट के बना दीजिए, उसको अलग कर दीजिए, ताकि जो है उसका एक अलग ही प्लेलिस्ट बना दीजिए, ताकि वहाँ से हमको देखने में आसानी हो सके। तो मैं उसको अलग कर दूंगा, ठीक है, उसके लिए स्पेशल वीडियो भी बना दूंगा। यहाँ पर देखिए पहले कि क्वेश्चन कहाँ से आ रहे हैं, है ना। अगर मान के चलिए कि खुद से पढ़ना चाहते हैं, नोट से पढ़ना चाहते हैं, अपने अपनी किताबों से पढ़ना चाहते हैं, तो कहाँ से पढ़ेंगे, किन टॉपिक पर टॉपिक पर ज़्यादा ध्यान देंगे, उस पर चर्चा करते हैं लोग। पहले ये एलेवन ट्वेल्थ का क्वेश्चन है, फिर नाइन टेंथ का दिखाऊंगा और सिक्स टू एट का, वन टू फाइव का, सबका दिखाऊंगा। सिंपल यहाँ देखिए अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का पहला क्वेश्चन, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का दूसरा क्वेश्चन, क्योंकि अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय के ये क्वेश्चन और अठारह सौ सत्तावन की क्रांति जब खत्म होती है तो फिर जो जो कंपनी के शासन खत्म होता है तो जो महारानी के शासन लागू होता है वो कब लागू होता है, ठीक है। तो ये दोनों क्वेश्चन अठारह सौ सत्तावन से रिलेटेड, ठीक है। दो क्वेश्चन मिले एलेवन ट्वेल्थ में अठारह सौ सत्तावन से, सेम आ जाइए। अब आगे आइए, यहाँ आइए नाइन टू टेन में देखिए अठारह सौ सत्तावन की क्रांति दिखा, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति से क्वेश्चन है ना, सेम टू सेम आ गया जी। और आइए इसमें सिक्स टू एट में आइए, सिक्स टू एट में देखिए यहाँ पे नीचे आइए आपके सिक्स टू एट में आपको अठारह सौ सत्तावन से एक क्वेश्चन सिक्स टू एट में दिखा, वन टू फाइव में आइए, है ना, वन टू फाइव में देखिए अठारह सौ सत्तावन की क्रांति एक क्वेश्चन है कि नहीं है। तो हर एक हर एक क्लास में चाहे सिक्स टू एट हो, वन टू फाइव हो, नाइन टेन हो, इलेवन ट्वेल्थ हो, क्या पढ़ना है, अठारह सौ सत्तावन क्रांति दिख गया। उसके बाद आए उसी तरह जितना भी मैंने इसमें से छाटा हूँ हर एक क्वेश्चन जो है वो एग्जाम में पूछ रहा है। उसकी तरह से मैं क्या किया हूँ, एक अलग ही टॉपिक बना दिया हूँ कि किस किस टॉपिक पर विशेष ध्यान देने की जरूरत है। जैसे यहाँ बंगाल विभाजन लिखा हुआ है, ठीक है, जैसे यहाँ पर भारत छोड़ो आंदोलन जो शुरू हुआ तो उसमें क्या क्या हुआ था, ठीक है, जैसे यहाँ अंग्रेज की नीति है, है ना, किस नीति के तहत वो लंबे समय तक राज किए। फिर उसके बाद उसके बाद देखेंगे तो ये कौन कौन जो आंदोलनकारी थे, कौन कौन जो समाज सेवी थे, उन्होंने क्या क्या किया। जैसे स्वामी विवेकानंद से लेकर है ना ये राजा राम मोहन राय, इनके बारे में काफ़ी क्वेश्चन पूछता है, है ना। उसके बाद देखेंगे तो यहाँ पर लिखा है कि जो इंग्लैंड में कौन गए हुए थे जो अनाधिकारिक बन के। उसके बाद से यहाँ देखा हुआ 1935 के जो भारत सरकार अधिनियम आया, और इससे क्वेश्चन कंफर्म पूछता है, चाहे 1919 वाला हो या 1909 का हो, पार्लियामेंट सुधार है ना, या 1919 का हो, ठीक है, या 1935 का हो, ये सभी क्वेश्चन खूब आता है। अब यहाँ देखेंगे तो यहाँ देखेंगे तो लिखा हुआ 1922 के जो इंडियन नेशनल कांग्रेस हुआ था, यानी कि आज जो आईएनसी जो हो रहा है, जो कांग्रेस की जो स्थापना हुई थी उसकी अध्यक्षता जो हो रही है वो बिहार में 3 बार हुआ था, और तीनों बार से रिलेटेड क्वेश्चन है, ठीक है। और भी क्या पढ़ना है उसको सब बताता हूँ, पहले देखते रहिए। असहयोग आंदोलन जो है ये बिहार में, बिहार में क्या स्थिति थी इसको, यानी बिहार से क्वेश्चन 2 क्वेश्चन हो गया, ठीक है। उसके बाद ये जनजाति विद्रोह हो गया, ठीक है। उसके बाद आएंगे आगे आएंगे, यहाँ पर देखेंगे तो फिर से वही बंगाल विभाजन वाली, उसमें भी पूछा था और इसमें भी पूछा है, सेम टू सेम, ठीक है। कांग्रेस की नीति उसमें भी था, इसमें भी था। इंडियन नेशनल कांग्रेस के बारे में अंग्रेज क्या कहते थे उसमें भी था और इसमें भी है, same to same. Same six to eight में भी वही है, है ना। सिक्स टू एट में यहाँ देखेंगे तो गांधी जी से रिलेटेड, ये भी गांधी जी से रिलेटेड, ये अठारह सौ सत्तावन की क्रांति है ना। ये वाला जो है आपका जनजातीय विद्रोह जो कि नाइन टेंथ में अलेवन ट्वेल्थ दोनों में था, फिर से बिहार से दोनों में था, इसमें भी है, ठीक है। उसके बाद फिर देखेंगे ये जो I N M जो है, ये I N C यानी इंडियन नेशनल कांग्रेस जो है वो बिहार से रिलेटेड फिर दोबारा आ गया, उसमें भी इसमें भी, ठीक है। फिर उसमें भी था बिहार से रिलेटेड और इसमें भी है गांधी युग। उसके बाद ये नारा है, किसी में भी नारा पूछ सकता है, है ना, इसमें पूछा है, हो सकता है उसमें भी पूछ सकता हो। अब ये वन टू फाइव का है, किसका है, तो ये वन टू फाइव का यहाँ शुरू हो जाता है। वन टू फाइव में देखेंगे तो ये भी अठारह सौ सत्तावन क्रांति, उसके बाद देखेंगे ये पत्र पत्रिका है, है ना, गांधी जी से रिलेटेड है। उसके बाद देखेंगे तो है ना कुछ संस्था वगैरह जो बने वो सब के बारे में दिया है, ठीक है। और उसके बाद नीचे आएंगे तो यहाँ देखेंगे या ना ये वाला जो क्वेश्चन हो गया, ये पटना विश्वविद्यालय, ये भी सब कहाँ से आ जाएगा, आधुनिक भारत में का, जो कि आपकी 8वीं क्लास में सब मिलेगा। सब बताऊंगा कि कहाँ से पढ़ना है आप सभी को। ये फिर बंगाल विभाजन, देखिए बंगाल विभाजन चारों में था, उसमें भी था, हर क्लास में था बंगाल विभाजन, ठीक है। बिहार से रिलेटेड हर क्लास में है, ठीक है।
उसके बाद आएंगे तो यहाँ देखेंगे तो यहाँ पर वुमेन कॉन्फ्रेंस जो है ये आ, हर क्लास में जैसे कि मान के चलिए कि कोई ना कोई सभा के बारे में पूछ दे रहा है, जैसे आ, बिहार यूथ सभा के बारे में पूछ दिया, युवा संस्था के बारे में, चाहे किसान सभा के बारे में, चाहे वुमेन कॉन्फ्रेंस के बारे में, किसी के ना किसी के बारे में बिहार से ये गांधी जी से रिलेटेड और वो भी बिहार से रिलेटेड क्वेश्चन खूब रह रहा है। तो ये हम लोग को क्या दिखा, अब यहाँ आइए मैं बता रहा हूँ, क्वेश्चन जो है ना कुछ लिमिटेड चीज़ों से पूछ रही है, कुछ मेन मेन खास टॉपिकों से पूछ रही है। यहाँ पर देखिए तो क्या लिखा हुआ है, ये BPSC tre3 GS 8 number और प्लस में 1 टू 5 के लिए जो भी इतिहास से क्वेश्चन पूछ रहे हैं, जितना भी इतिहास से क्वेश्चन पूछ रहे हैं वो कहाँ से पढ़े। इतिहास की आज छुट्टी हो जाएगी जीएस वालों के लिए पूरी तरह से, और 1 टू 5 वाले के लिए पूरा इतिहास हो जाएगा। बचेगा कौन सा, 40 नंबर का जो बचेगा, जो 6 टू 8 9 टेंथ के लिए, उसका मैं अलग स्पेशल बता दूंगा कि कहाँ कहाँ पढ़े और कौन कौन सा टॉपिक विशेष उसमें ध्यान दे। ये सभी क्लास के लिए बहुत ज़रूरी है। करना क्या आप लोग को, 1857 की क्रांति को डिटेल से पढ़ना है, बहुत डिटेल से पढ़ना है। अब पढ़ेंगे कहाँ से, तो याद रखिए हमेशा मैं बोलता हूँ SCERT किताब को नहीं छोड़ना है, बिहार बोर्ड की किताब से पढ़िए, फिर उसके बाद NCERT से पढ़िए, इसी सब टॉपिक को, इतना टॉपिक को कम से कम पढ़ जाइए, ठीक है, NCERT को पढ़िए। Then उसके बाद आपके पास कोई नोट्स हो, कोई स्पेशल बुक हो, उसको भी पढ़ लीजिए, कोई दिक्कत नहीं है, कभी चीज़ें डिटेल मिल जाएगी तो अच्छी बात है, है ना, ये सब पढ़ लीजिए। उसके अलावा MCQ आपका इस, इस टॉपिक से रिलेटेड प्रीवियस ईयर MCQ है ना, जो आपके BPSC में पूछा हो, है ना, उसको लगा लेंगे। और उसके अलावा जितना भी MCQ मिलेगा इस टॉपिक से रिलेटेड, जैसे कि मान के चलिए कि इस टॉपिक, टॉपिक से रिलेटेड बिहार का MCQ मिलेगा, है ना, उसके बाद इस टॉपिक से रिलेटेड आपका लूसेंट में मिल जाएगा, इस टॉपिक से रिलेटेड आपको जो BPSC की PYQ में मिल जाएगा, यानी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन में मिल जाएगा, इस टॉपिक से रिलेटेड आपको पूर्व अवलोकन में मिल जाएगा, बहुत सारे इस टॉपिक से रिलेटेड बहुत सारे अलग अलग प्रकाशनों में MCQ मिलेगा। तो आपको SCERT और NCERT को डिटेल से टॉपिक को खूब पढ़ना है बढ़िया से, और पढ़ने के बाद MCQ जहाँ से मिले सबको इसको लगा लेना है, ठीक है। मैं भी इसको पूरा कराऊंगा, ठीक है। आप लोगों को SCERT NCERT जैसे ये चल रहा है, प्राचीन हो गया, मध्यकालीन हो गया, अब तो इसी में भिड़ना है ना, अब तो आप लोग को आधुनिक ही पढ़ाना है। आधुनिक में एक जो वीडियो बनाऊंगा वो सिर्फ 8 नंबर के लिए बनाऊंगा और 1 टू 5 के लिए टोटल हो जाएगा, ठीक है, विशेष। और ये 8 नंबर के लिए बनेगा ना, इसमें 6 टू 8 वाले को 40 नंबर में सीधे सीधे 20 नंबर का फायदा हो जाता है, क्योंकि 20 नंबर क्वेश्चन ये 1 2 जो ये आपका आधुनिक भारत है जिसमें सिर्फ भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन को पढ़ना है, ये सीधे सीधे क्वेश्चन आपका 40 वाला का 20 भी हो जाता है कंप्लीट। यानी कि अगर सीधा कहा जाए तो इसमें क्या क्या है, इसमें आपको देखा जाए सिंपली में तो 1 टू 5 के लिए भी है, ठीक है। उसके बाद से जो जीएस में 8 नंबर का पूछेगा हर एक क्लास के लिए, उसके लिए भी इंपॉर्टेंट है। प्लस में आपका, और प्लस में कहा जाए तो इसमें किसके लिए भी है, तो प्लस में लगभग 20 नंबर का 6 टू 8 और 9 10 के लिए भी काम आ जाएगा जिनका इतिहास होगा, और जिनका इतिहास 11 12 में होगा उनके लिए भी काम आ जाएगा। कम से कम 15 से 20 क्वेश्चन जो है इससे लड़ जाएगा, इस टॉपिक से आ जाएगा, कन्फर्म आएगा, ठीक है। तो, तो क्या करना आप लोग को, 1857 को पढ़ना है। 1857 को जब पढ़ेंगे, अलग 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 प्रकाशन से पढ़ेंगे, तो उसमें जो दिया रहेगा वो सिर्फ और सिर्फ ऑल ओवर इंडिया के अठारह सौ सत्तावन की क्रांति से रिलेटेड देगा, लेकिन बिहार के बारे में बिहार का एक किताब से पढ़िएगा। बिहार के पास आपके पास कोई भी बुक होगा तो उसको ज़रूर पढ़िएगा, इस टॉपिक को नहीं होगा तो मैं तो कराऊंगा ही, मैं सारी चीज़ें आप लोग को अवेलेबल करा दूंगा, सारी चीज़ें यहाँ पर होगी। जनजातीय विद्रोह जो है उसको पढ़ लेना है, ये भी जनजातीय विद्रोह आठवें क्लास में है आपका, आठवें क्लास में आप पढ़िएगा, जनजातीय विद्रोह मिल जाएगा। उसमें पूरा ही एनसीईआरटी और SCERT में एक, ये चैप्टर ही दिया हुआ है जिसमें डिटेल से इसके बारे में दिया गया है। अब तीसरा जो टॉपिक है ना वो आईएनसी यानी इंडियन नेशनल कांग्रेस में क्या पढ़ना, सब पढ़ना है नहीं, सब नहीं, मेन मेन पढ़ना है। अब मेन मेन क्या पढ़ेंगे, उसमें करना क्या है कि मेन मेन चीज़ें जैसे कि स्थापना किसने किया, कब कौन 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 अध्यक्ष रहा, जिसमें से दो चार गो का शुरुआत को पढ़ लेंगे कि चार गो ये अध्यक्ष रहा, ठीक है। उसके बाद आप क्या कीजिएगा कि बिहार से संबंधित जितने भी घटनाएं हुई होंगी, जैसे अगर बिहार से संबंधित बिहार में कौन कौन कांग्रेस अधिवेशन की अध्यक्षता हुई, किसने किया था, कब हुआ था, क्या उसमें कोई विशेष कोई बातें हुई थी, उसको जानने की कोशिश करेंगे लोग। तीसरा मुख्य घटनाओं से रिलेटेड, जैसे कि मान के चलिए कि जैसे कि असहयोग आंदोलन का जो प्रस्ताव पारित हुआ वो किस कांग्रेस अधिवेशन में हुआ, चाहे आपको जो इमरजेंसी बैठक बुलाई जाती थी कांग्रेस की वो कब कब बुलाई गई, क्यों बुलाई गई, क्या वजह था, क्या उन्नीस सौ उन्नीस की घटना की वजह से बुलाया गया या उन्नीस सौ पाँच के जो बंगाल विभाजन की वजह से बुलाया गया। तो वो इमरजेंसी जो बैठाए बैठक बुलाई जाती थी कांग्रेस की, उस इमरजेंसी बैठक में कौन अध्यक्षता कर रहा था, किन मुद्दों पर बात हो रही थी, चाहे आपका जैसे कि नरम दल गरम दल अलग टूट के अलग अलग क्यों हुए, किस कांग्रेस अधिवेशन में हुए, फिर दोबारा मिले कब, बंगाल जो बंगाल विभाजन से लेकर सारे चीज़ें की घटनाएं। तो मेन मेन घटनाओं को पूरा कांग्रेस का नहीं कि सब कांग्रेस का अध्यक्षता को पढ़ेंगे, मेन मेन घटनाओं को बिहार से रिलेटेड पढ़ते रहेंगे, इसको देखते रहेंगे। उसके बाद है कि इसमें जो आ, कौन कौन सा कथन किसने यूज किया, जैसे डफरिन ने क्या बोला इसके बारे में, लाला लाजपत राय जी क्या बोले, और लोग क्या क्या बोल रहे थे इंडियन नेशनल कांग्रेस के बारे में, है ना। तो इन लोगों का कथन के बारे में जानेंगे लोग, ठीक है, इनकी आंदोलन में क्या भूमिका रही। तो ऑल ओवर रिलेटेड जो है I N M I N C यानी कि इंडियन नेशनल कांग्रेस से रिलेटेड कुछ चीज़ें को ऐसे मैं लेके आऊँगा जिससे उसमें सभी चीज़ आपका जो जितना भी क्वेश्चन पूछ रहा है वो हर चीज़ उसमें कंप्लीट कवर हो जाए, ठीक है। उसके बाद देखेंगे तो अठारह सौ पचासी से लेकर उन्नीस सौ सैंतालीस के बीच में कुछ चीज़ें को पढ़ना जरूरी है, जैसे बंगाल विभाजन का, जब I N C यानी इंडियन नेशनल कांग्रेस पढ़िएगा तो उसमें बंगाल विभाजन पढ़िएगा, दोनों एक ही में हो जाएगा, यानी ये उसमें भी जाएगा और इसमें भी एक ही साथ हो जाएगा। अंग्रेज़ों की नीति इसमें भी आएगा उसमें भी आएगा, अंग्रेज की बहुत सारी ऐसी नीतियाँ होगी जिसके खिलाफ जो इंडियन नेशनल कांग्रेस जो आवाज़ उठाएगी, है ना, बहुत सारे आंदोलन होंगे, है ना। उसके बाद इंडियन नेशनल मूवमेंट, भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन, भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन में देखा जाएगा तो ये दो तीन चरणों में अलग अलग होता है। जैसे कि गांधी युग जो आता है ना, वो गांधी युग पूरा ही इसमें आ जाता है, है ना। और खासकर गांधी युग से जो घटनाएं संबंधित है, और वो गांधी युग बिहार अगर जोड़ दे, क्योंकि बिहार के एग्जाम है, है ना, अदर एग्जाम नहीं रहता तो बिहार को उतनी खास जरूरत नहीं पड़ती, लेकिन इस गांधी युग में बिहार जोड़ दे तो इंडियन नेशनल मूवमेंट यानी भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन आपका पूरी तरह से कंप्लीट हो जाएगा। क्या हो जाएगा? पूरी तरह से कंप्लीट। कुछ नारा है, कुछ कथन है, जैसे कि भगत सिंह द्वारा नारा दिया गया, चाहे इनकलाब का नारा, चाहे सरफरोशी की तमन्ना का नारा, है ना। तो ये बहुत सारे जो नारे जो आए।
ये सब नारे किसने लाया, इस स्लोगन किसका है, है ना। जैसे कि आपका ये अब बहुत सारे बाल गंगाधर तिलक से लेकर सुभाष चंद्र बोस से लेकर गांधी जी से लेकर हर एक लोगों ने अपनी अपनी नारे दिया, अपने अपने बहुत सारे स्लोगन दिए, उसको देख लिया जाएगा एक मेन टॉपिक में, है ना, पूरी किताब में से उसको निकाल के। फिर उसके बाद है पाँचवें नंबर में क्या पढ़ना है आप लोग को, आधुनिक बिहार के बारे में जानना है। वो भी आधुनिक बिहार में उस चीज़ों को ज़्यादा जानना है कि जैसे बहुत सारे संस्था का स्थापना हुआ, बहुत सारे जितने आंदोलन हुए उसका बिहार पर क्या प्रभाव पड़ा, यानी इंडियन नेशनल मूवमेंट का बिहार पर क्या प्रभाव पड़ा, इसको खास कर जानने की ज़रूरत है। फिर उसके बाद लास्ट में पत्र पत्रिका, संस्था और सभा के बारे में जान लेंगे, यानी कि कौन कौन सी पत्र पत्रिकाएँ जो है वो इस समय क्या क्या चीज़ें छाप रही थी। अब उसमें देखिए पत्र पत्रिकाओं में बहुत सारे हैं, उसको पढ़ने के क्या मतलब है कि पत्र पत्रिकाओं को सब तो उसमें देखा जाएगा, लेकिन मेन मेन चीज़ों को, जैसे कोई गांधी जी के बारे में बोला हो, कुछ कुछ अलग हट के हो, उसको थोड़ा ज़्यादा ध्यान दिया जाएगा, क्योंकि एग्जाम में जो है ना क्वेश्चन जो है ना यूनिक टाइप का पूछा है। यूनिक कहने का मतलब क्या है, जो लग जा रहा है कि हाँ ये आएगा, कुछ अद्भुत लग रहा है, ये क्वेश्चन कुछ अलग है, वही पूछ रहा है, एकदम लग जा रहा है। पढ़ते समय आपको अगर लग रहा होगा कि ये क्वेश्चन थोड़ा सा अलग हट के लग रहा है, वो लग रहा है कि ये आना चाहिए, वो आएगा, श्योर आएगा। क्योंकि पहले जो था ना, पहले बीपीएससी में, अभी भी जो बीपीएससी आयोग वाला जो एग्जाम लेता है, है ना, उस बीपीएससी में उसमें क्या होता है, जो ऑफिसर वाला एग्जाम लेता है उसमें क्या करता है कि क्वेश्चन जो है आपको सोचिएगा कि ये क्वेश्चन आएगा, वैसा नहीं आता है, कभी कभार बहुत ज़्यादा ईजी दे देता है। लेकिन इसमें जो है ना कुछ मैं कॉमन चीज़ें मैं मिला रहा हूँ, कुछ ऐसा चीज़ें दे रहा है जो बहुत भारी हो या बहुत ज़्यादा हार्ड हो, जो दिखने में लग जा रहा है कि भाई साहब गजब का क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन तो लग रहा है कि आइए जाएगा, वो आ जा रहा है, ठीक है, वो क्वेश्चन आ रहा है। तो इस पर खासकर इसके पैटर्न पकड़ने की कोशिश कीजिएगा। और उम्मीद है कि ये जो टॉपिक अगर पढ़ लेते, इतने टॉपिक को पढ़ लेते तो कन्फर्म जो है श्योर आप लोगों का जो है आठ नंबर का जो है आठ नंबर का पूरी तरह से तैयारी हो जाएगा। इसके अलावा एक भी क्वेश्चन बाहर का नहीं है, ना आपको विश्व पढ़ना है, ना आपको प्राचीन पढ़ना है, ना आपको मध्यकालीन पढ़ना है। सिर्फ पढ़ना क्या है, आधुनिक पढ़ना है, वो भी एट क्लास में दिया है, बिहार बोर्ड और एनसीईआरटी। Then उसके बाद कोई भी आपके पास नोट्स वगैरह होगा या किसी भी तरह का आपके पास किसी प्रकाशन का बुक होगा तो पढ़ सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं, क्योंकि इन इन टॉपिक के बारे में ज़्यादा नॉलेज हो जाएगा तो और अच्छी बात है, है कि नहीं। पढ़ने के लिए पढ़ सकते हैं, समय होगा तो ज़रूर पढ़िए, है कि नहीं। लेकिन जिनका चालीस नंबर का चालीस नंबर का और इतिहास होगा और आठ नंबर इसमें मिला दिया जाए तो चालीस और आठ अड़तालीस हो जाएगा। और जिनका वन टू फाइव में लगभग जो है आपका सोलह से बीस नंबर का क्वेश्चन जो होता है ये आपका इतिहास से रहता है, वो भी भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन से लेकर यानी कि Modern History जो रहता है वन टू फाइव के लिए, वन टू फाइव। और जिनका जिनका इतिहास है उनको कैसे पढ़ना है, कहाँ कहाँ से क्वेश्चन आ रहा है, वो सारी चीज़ें मैं डिटेल बता दूंगा। लेकिन उनमें तो क्वेश्चन जो आधुनिक भारतीय इतिहास से आएगा उनके लिए आठवें क्लास का बिहार बोर्ड का, आठवें क्लास का एनसीईआरटी का और आठवें क्लास का यानी कि भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन से रिलेटेड जो भी आपके पास नोट्स होंगे, जो भी आपके पास और भी किसी तरह के अलग प्रकाशन के बुक होंगे जो कि आधुनिक भारत में बता रहे होंगे, उस आधुनिक भारत में जो है आगे की तरफ से पढ़िएगा। आगे का मतलब क्या है कि ये नहीं पढ़िएगा कि जो अंग्रेज कंपनी आई क्या की नहीं की उसको छोड़ते जाना है ना, बंगाल के कब्जे में कैसे ली, क्या किया सिराजुद्दौला को जो है उस सबको स्किप करते जाना है। मेन उठाना कहाँ से, मेन आपको उठाना है जब अंग्रेजों का शासन यहाँ लागू हो जाएगा, जब अंग्रेजों जो है यहाँ पर राजस्व लागू कर देंगे, अंग्रेज अपनी नीतियाँ थोपना शुरू कर देंगे, वहाँ से पढ़ना शुरू कीजिएगा। उसके बाद थोड़ा बहुत पढ़ते पढ़ते आ जाइएगा जनजाति विद्रोह में, और वहाँ से अठारह सौ सत्तावन से कंटिन्यू पूरी तरह से फोकस होके एक एक लाइन को रटिएगा, एक एक लाइन को समझने की कोशिश कीजिएगा। उम्मीद रहेगा कि आपका आठ नंबर का जो है वो कंप्लीट तैयारी हो जाएगा, पूरी तरह से कंप्लीट तैयारी हो जाएगा, कुछ भी नहीं बचेगा इसके अलावा, ठीक है। और आपका जो रह गया कि एमसीक्यू का, तो एमसीक्यू का जो मैंने इससे रिलेटेड, जैसे कि जो खासकर आठ नंबर का जो है जीएस में आठ नंबर का जो क्वेश्चन पूछेगा उसका एक एमसीक्यू लेकर आऊँगा जिसमें भारत और बिहार दोनों सम्मिलित रूप से रहेगा, दोनों एमसीक्यू एक ही साथ रहेगा और टोटल ऑल ओवर बहुत ज़्यादा एमसीक्यू क्वेश्चन, ताकि जो है आपका एक भी क्वेश्चन मिस ना हो। और कुछ ऐसे ऐसे टॉपिक उठा के लेकर आऊँगा जो आपको प्रीवियस ईयर में क्वेश्चन में आया हो या जो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो। तो ओवरऑल एमसीक्यू जो है बहुत ज़बरदस्त तरीके से कराना है। फिलहाल जो है थ्योरी क्लास आएगा, याद रखिएगा इस टॉपिक से रिलेटेड, इस तो टॉपिक से रिलेटेड मैं बिहार बोर्ड से, एनसीईआरटी से और अदर किसी प्रकाशन से जहां मुझे दिखेगा कि ये चीज़ें बहुत डिटेल में दी गई है, उसको मैं थ्योरी क्लास को मैं आज जो है कोशिश कर लूँगा नाइट तक इसको कंप्लीट करा दूँ। उसके बाद जैसे ही कंप्लीट होगा उसके बाद हम लोग मूव किया जाएगा किसके तरफ में, एमसीक्यू की तरफ में, जहां एमसीक्यू में बहुत ही ज़बरदस्त तरीके से एमसीक्यू को लाऊंगा और वो एमसीक्यू पूरी तरह से कंबाइंड रहेगी। कौन कौन सा, उसमें आपका बिहार के बहुत सारे एमसीक्यू उसमें रहेंगे, उसके अलावा आपका ऑल ओवर इंडिया जो, जो एनसीईआरटी के रहते हैं एमसीक्यू वो भी उसमें सम्मिलित रहेंगे, पीवाईक्यू रहेगा, पूर्व अवलोकन कराएगा, सारे एमसीक्यू जो आज तक पूछे गए हैं क्वेश्चन या पूछने की संभावना बन रही हो, सब क्वेश्चन को मैं करा दूंगा। इससे आपका जो आठ नंबर का हिस्ट्री का टेंशन हो जाएगा ख़त्म पूरी तरह से, और साथ ही साथ जिनका इतिहास होगा उनके लिए तो बोनस हो जाएगा, बहुत ज़्यादा बोनस उनके लिए तो समझिए कि बहुत ज़्यादा काम किया जाएगा, क्योंकि आठ नंबर के साथ साथ में उनका पंद्रह से बीस नंबर जो कि चालीस में जो आधुनिक भारत का रहेगा वो कंप्लीट हो जाएगा। किसी किसी में सिक्स टू एट में तो पच्चीस पच्चीस क्वेश्चन पूछ दे रहा है आधुनिक भारत का, ठीक है, और नाइन्थ टू टेंथ में भी पूछ रहा है क्वेश्चन, लगभग पंद्रह क्वेश्चन पूछ रहे हैं, सत्रह क्वेश्चन पूछ रहा है, लेकिन आधुनिक भारत का दस दस बारह क्वेश्चन पूछ रहा है, तो उस सबके लिए काम आ जाएगा, चालीस में भी काम आ जाएगा। और आठ के लिए तो पूरी तरह से प्लानिंग फिक्स हो गया, और वन टू फाइव के लिए तो पूरी तरह से हो गया। इसका मैं जो है प्लेलिस्ट में बनाया हूँ, जो आप लोग का देखिएगा तो जी एस फोर्टी करके एक प्लेलिस्ट बनाया हूँ, जिसमें मैथ के कुछ क्वेश्चन, करंट अफेयर के कुछ क्वेश्चन, जो जी एस फोर्टी से रिलेटेड ही जो क्वेश्चन है उसको मैं डाल रहा हूँ उसमें, ठीक है।
और इसमें जो है इस बार जो है इतिहास को ऐड किया जाएगा और ये इतिहास बहुत ही काम का होगा, यकीन कीजिएगा ये इतिहास पूरी तरह से बहुत ज़्यादा काम आएगा। इस इतिहास को चाहे थ्योरी क्लास हो चाहे आपका, आपका जो एमसीक्यू हो, वो एकदम एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से लाया जाएगा, सीधे आपको डायरेक्ट एग्जाम में फ़ायदा करेगा। आप एग्जाम दीजिएगा तब आपको खुद देखिएगा, खुद मिला लीजिएगा कितना ज़्यादा वो फ़ायदेमंद रहेगा। तो इस टॉपिक को आप पढ़िए, है ना, इस टॉपिक से रिलेटेड जो वीडियो आएगा उसको देखिए या कहीं से भी देखिए, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन इस टॉपिक को कंप्लीट कीजिए। अमूमन उम्मीद है इस टॉपिक से 95% क्वेश्चन जो है दोबारा रिपीट होगा इसी टॉपिक से और यहीं से पूरा लड़ेगा क्वेश्चन, ठीक है। तो उम्मीद कर रहा हूँ कि आपको अब जाके जो है 8 नंबर के लिए क्या पढ़ना है ये समझ आ गया होगा, ठीक है। तो जो वीडियो लाऊंगा उसमें देख लीजिएगा एक साथ अलग करके। तो उम्मीद करता हूँ सारी चीज़ें आपको कंफर्म समझ आ चुका होगा। यहीं पर करते हैं वीडियो के एंड, फिर किसी दूसरे क्लास में मिलेंगे, रात में आएंगे लोग आप लोग के लिए पूरे इसका थ्योरी क्लास लेके। तो नमस्कार, अस्सलाम वालेकुम, जय हिंद, जय भारत।